हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे CrpC की धारा 127 के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड पिछली धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें। आई बटन पर क्लिक करेंगे तो यहां से आपको CrpC के पिछले वीडियो मिल जाएंगे। हम बात करते हैं CrpC की धारा 127 के बारे में। ये कहती है भत्ते में परिवर्तन, भत्ते में संशोधन, यानी कि धारा 125 CrpC की धारा 125 के अंतर्गत कोई भरण पोषण का आदेश दिया गया है तो उस आदेश में परिवर्तन करने का जो अधिकार है वो CrpC की धारा 127 में बताया गया। यानी कि CrpC की धारा 127 Magistrate को यह शक्ति प्रदान करती है कि वह भरण पोषण के आदेश में परिवर्तन कर सके। धारा 125 के आदेश के अंतर्गत यदि कोई भरण पोषण का आदेश दे दिया गया है, उसमें यदि कुछ संशोधन किया जाना है, उसमें कुछ परिवर्तन किया जाना है या भरण पोषण के आदेश को रद्द किया जाना है तो CrpC की धारा 127 के अंतर्गत ऐसा किया जा सकता है। क्या कहती है CrpC की धारा 127, इसके बारे में हम अध्ययन करते हैं कि धारा 125 के अधीन भरण पोषण अथवा अंतरिम भरण पोषण संबंधी मासिक भत्ते पाने वाले या यथास्थिति अपनी पत्नी या संतान या माता या पिता को भरण पोषण अथवा अंतरिम भरण पोषण संबंधी मासिक भत्ते देने के लिए उसी आदेश, उसी धारा के अधीन, यानी कि कौन सी धारा, 125 के अधीन आदिष्ट किसी व्यक्ति की परिस्थिति में तब्दीली साबित हो जाने पर Magistrate भरण पोषण या अंतरिम भरण पोषण भत्ते में ऐसा परिवर्तन कर सकता है जैसा वह ठीक समझे। यानी कि किसी व्यक्ति की स्थिति परिस्थिति में कोई परिवर्तन हो गया है, कोई व्यक्ति अच्छा रुपया कमा रहा था, अब उसकी कमाई बंद हो गई, या कोई व्यक्ति कम कमाई कर रहा था, अब उसकी अच्छी अच्छी कमाई होने लग गई, तब ऐसे समय में न्यायालय यदि चाहे तो भरण पोषण के आदेश में परिवर्तन कर सकता है। कोई पति पत्नी में विवाद था, अब पत्नी ने क्या किया कि भरण पोषण के लिए आदेश करवा लिया और दो तीन हजार रुपये भरण पोषण प्राप्त कर रही है। अब ऐसे समय में उसने किसी अन्य से विवाह कर लिया, तब ऐसे समय में न्यायालय जो है किसी महिला के दूसरे व्यक्ति से विवाह कर लेने के बाद भरण पोषण का आदेश निरस्त कर सकता है, रद्द कर सकता है। तो इस प्रकार से जो भी परिवर्तन किया जाना है, न्यायालय को जैसा ठीक समझे न्यायालय उस प्रकार से परिवर्तन कर सकता है। यदि स्थिति परिस्थिति में तब्दीली हो जाती है, यानी कि परिवर्तन हो जाता है, तो भरण पोषण के आदेश में भी परिवर्तन किया जा सकता है।
क्या कहते हैं, आगे पढ़ते हैं। परंतु यह, परंतु यदि वह भत्ते में वृद्धि करता है, यानी कि यदि भत्ता है, भत्ते में यदि परिवर्तन करके उसको बढ़ाया जा रहा है, तब क्या होगा? यदि वह भत्ते में वृद्धि करता है तो वह वृद्धि कुल मिलाकर पाँच सौ रुपये मासिक की दर से अधिक नहीं होगी। यानी कि यदि परिवर्तन किया गया है तो पाँच सौ रुपये महीने से ज़्यादा नहीं बढ़ाया जाएगा। पॉइंट नंबर दो कहता है कि जहां Magistrate को यह प्रतीत होता है, क्या प्रतीत होता है? प्रतीत होता है मतलब Magistrate को ऐसा लगता है, तो यह Magistrate को यदि यह प्रतीत होता है कि धारा 125 के अधीन दिया गया आदेश किसी सक्षम सिविल न्यायालय के किसी विनिश्चय के परिणाम स्वरूप रद्द या परिवर्तित किया जाना चाहिए, तो वह यथास्थिति उस आदेश के तदनुसार रद्द कर देगा या परिवर्तन कर देगा। यानी कि यदि किसी व्यवहार न्यायालय ने, यदि किसी सिविल न्यायालय में ने इसमें परिवर्तन करके Magistrate को ये कह दिया है कि भैया इसमें ये परिवर्तन होना चाहिए, तब ऐसे समय में जो है उसके द्वारा किए गए आदेश को वह रद्द करेगा या उसमें जैसा कि उसको लगेगा परिवर्तन करेगा सिविल न्यायालय के आदेश के अनुसार। पॉइंट नंबर तीन कहता है कि जहां धारा 125 के अधीन कोई आदेश ऐसी स्त्री के पक्ष में दिया गया है, कैसी स्त्री के पक्ष में दिया गया है? जिसने अपने पति से विवाह विच्छेद कर लिया, तलाक ले लिया, उसकी बात है। किसी ऐसी स्त्री के पक्ष में दे दिया गया है जिसने अपने पति से उससे विवाह विच्छेद कर लिया है या जिसने अपने पति से विवाह विच्छेद प्राप्त कर लिया है, यानी कि पत्नी ने पति से विवाह विच्छेद कर लिया है या पति ने पत्नी से विवाह विच्छेद कर लिया है, तो वहां यदि Magistrate का समाधान हो जाता है, क्या समाधान हो जाता है? यदि ऐसा समाधान हो जाता है कि उस पत्नी ने जिसने विवाह विच्छेद कर लिया है उस तारीख से के पश्चात पुनः विवाह कर लिया है, यानी कि उसने दोबारा से शादी कर ली है किसी अन्य व्यक्ति से, तब ऐसे समय में उस भरण पोषण के आदेश को रद्द कर सकता है न्यायालय। कर सकता है क्या? न्यायालय जो है उस भरण पोषण आदेश को रद्द कर देगा। किस आदेश को रद्द कर देगा? जिस आदेश के अंतर्गत विवाह विच्छेद के पश्चात किसी पति द्वारा अपनी पत्नी का भरण पोषण किया जा रहा था, अब उस पत्नी ने किसी दूसरे से विवाह कर लिया, तब ऐसे समय में न्यायालय जो है भरण पोषण के आदेश को रद्द कर देगा। पॉइंट नंबर दो इसी में मैंने का और खा दिए हैं, तो पॉइंट नंबर तीन का पॉइंट नंबर दो है ये। तो क्या उस स्त्री के पति द्वारा उससे विवाह विच्छेद कर लिया है और उस स्त्री ने उक्त आदेश के पूर्व या उक्त आदेश के पश्चात पूरी धनराशि एक मुश्त प्राप्त कर ली है। यानी कि न्यायालय ने आदेश कर दिया कि दो हज़ार रुपये महीने दे, देना पड़ेंगे आपको। अब ऐसे समय में उस पति ने क्या किया कि दो हज़ार के आकलन से या जैसा भी उसको लगा, पति पत्नी में जो भी बातचीत इस प्रकार से हो गई कि सारी की सारी जो भी धनराशि है उनके बीच में एक धनराशि तय हो गई। वो किस प्रकार से तय हो गई, या तो उनकी विधि के द्वारा या उनके सामाजिक रीति रिवाज अनुसार या उनके द्वारा किसी भी प्रकार से एक मुश्त राशि तय हो गई और वह एक मुश्त राशि भरण पोषण देने वाले व्यक्ति ने भरण पोषण पाने वाले व्यक्ति को अदा कर दी। ऐसे समय में भी न्यायालय जो है भरण पोषण के आदेश को रद्द कर देगा। यही इसमें लिखा हुआ है कि पूरी धनराशि प्राप्त कर ली है जो पक्षकारों को लागू किसी रूढ़िजन्य या स्वयं विधि के द्वारा उसके अधीन विवाह विच्छेद पर दे थी, तब ऐसे समय में वह आदेश को रद्द कर देगा न्यायालय। तो उस दशा में जिसमें ऐसी धनराशि ऐसे आदेश के पूर्व या पश्चात प्राप्त कर ली गई है उस तारीख से रद्द कर देगा। किस तारीख से रद्द कर देगा? जिस तारीख को वह राशि उसको प्राप्त हो गई है, उस पत्नी को या उस व्यक्ति को जो भरण पोषण के अधीन भरण पोषण प्राप्त करने का अधिकारी था, ऐसे व्यक्ति को प्राप्त हो गई। पॉइंट नंबर दो दिया है कि किसी अन्य दशा में, यानी कि पॉइंट नंबर एक में तो ये बता दिया गया है कि यदि उसने पूरी धनराशि प्राप्त कर ली है या फिर उसने किसी अन्य से विवाह कर लिया है तो भरण पोषण का जो आदेश है वो रद्द कर देगा। लेकिन पॉइंट नंबर दो में बता दिया गया कि यदि कोई अन्य दशा है तो ऐसी दशा में, किसी अन्य दशा में उस अवधि को यदि कोई हो जिसके लिए पति द्वारा उसकी पत्नी को वास्तव में भरण पोषण दिया जाना है, समाप्ति की तारीख से रद्द होगा। यानी कि भरण पोषण दिया जाना है उसकी यदि समाप्ति हो गई है, यानी कि उनके बीच में समझौता हो गया है, उनके बीच में भरण पोषण एक मुश्त राशि प्राप्त कर ली गई है या पत्नी ने पुनः विवाह कर लिया है, तो उस दशा में उस तारीख से वह आदेश रद्द माना जाएगा। तो पॉइंट नंबर अब अगला पॉइंट आता है कि उस स्त्री ने अपने पति से विवाह विच्छेद कर लिया है। पॉइंट तो ये तो हो गया कि उस स्त्री ने अपने पति से विवाह विच्छेद कर लिया है और उसने विवाह विच्छेद के पश्चात अपने भरण पोषण अथवा अंतरिम भरण पोषण जो भी स्थिति हो के अधिकारों को, यानी कि भरण पोषण के अधिकारों को स्वेच्छा से अभ्यर्पण कर दिया है, यानी कि स्वेच्छा से उसने मना कर दिया है कि मैं भरण पोषण प्राप्त नहीं करना चाहती, तब ऐसी दशा में भी न्यायालय जो है उस आदेश को रद्द कर देगा कि भरण पोषण दिया जाना है। यदि पत्नी ने स्वयं कह दिया है कि भैया मेरे को भरण पोषण नहीं चाहिए, तब ऐसे समय में न्यायालय भरण पोषण के आदेश को रद्द कर देगा। अगला पॉइंट बता दिया गया कि किसी भरण पोषण या दहेज की ऐस, किसी ऐसे व्यक्ति द्वारा जिसने धारा 125 के अधीन कोई भरण पोषण अथवा अंतरिम भरण पोषण के लिए मासिक भत्ता संदाय करने के लिए संदाय किए जाने का आदेश दिया गया है न्यायालय के द्वारा, वसूली के लिए डिग्री के समय सिविल न्यायालय उस राशि की गणना करेगा जो ऐसे अनुसरण में जो भरण पोषण और अंतरिम भरण पोषण अथवा इनमें से कोई भी हो, जैसी भी परिस्थिति हो, मासिक भत्ते के रूप में व्यक्ति को संदाय की जा चुकी है या उसे संदाय की जाने की जानी है। यानी कि यहाँ पर ये लिखा हुआ है, सीधी सीधी लैंग्वेज में यदि हम देखें, यदि हम उसको पढ़ेंगे तो कुछ भी समझ में आएगा नहीं। इसमें ये लिखा हुआ है कि किसी दहेज की या किसी ऐसे व्यक्ति के द्वारा जो भरण पोषण देने के लिए दायी है, यानी कि जिसका भरण पोषण देने का दायित्व है और उसने भरण पोषण नहीं दिया है, तब ऐसे समय में न्यायालय जो है उस व्यक्ति के संपत्ति की गणना करने के संपत्ति में से संपत्ति की नीलामी करेगा। और संपत्ति की नीलामी कब करेगा? जब वह उस व्यक्ति के भरण पोषण की गणना करेगा। तो भरण पोषण की गणना करने के पश्चात उस संपत्ति में से नीलामी करके अथवा किसी भी अन्य माध्यम से उस व्यक्ति को भरण पोषण की राशि दिलवाएगा। ये पॉइंट नंबर चार में बताया गया है। तो आज की वीडियो में हमने अध्ययन किया CrpC की धारा 127 के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड या आईपीसी से रिलेटेड समस्त धाराओं का अध्ययन करना चाहते हैं, पूरी की पूरी आईपीसी या पूरी की पूरी CrpC पढ़ना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर क्लिक करें। आई बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको CrpC के और आईपीसी के संपूर्ण वीडियो मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।